नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Akhil Shiksha में। मैं अखिलेश कुमार। अब मित्रों, जैसे कि हम लोग संविधान से संबंधित दो भाग पढ़ चुके हैं, आज भाग तीसरा है। इसमें भी आपको तीस क्वेश्चन मिलने वाले हैं इकसठ से नब्बे तक। फिर उसके बाद आपको चौथे भाग के रूप में नब्बे से एक सौ बीस क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे अगला वीडियो जब भी अपलोड हो इसकी सूचना आप तक सबसे पहले पहुंचे। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं उनको चैनल को सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है, बस वो अपने दोस्तों तक शेयर करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करने में अपनी योगदान दें, क्योंकि ये चैनल खास करके उन भाई बहन एवं मित्रों के लिए समर्पित है जो लोग पैसे के अभाव में शहर जा कर के तैयारी नहीं कर पाते। तो जहाँ तक मेरा प्रयास है आप सबको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी उपलब्ध करवा करवा दें, खास करके यूपीटीटी और सीटेट से संबंधित। तो चलिए देर न करते हुए प्रश्न को चालू करते हैं। इकसठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि संविधान में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है? ए है प्रस्तावना में, बी कह रहा है मूल अधिकार में, सी कह रहा है नीति निदेशक तथ्यों में, और डी कह रहा है मूल कर्तव्यों में। तो आपको इसका राइट आंसर किस करना है, और इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नीति निदेशक तथ्यों में। चलिए अगला देखते हैं। किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? ए ऑप्शन कह रहा है अटॉर्नी जनरल, बी ऑप्शन कह रहा है एडवोकेट जनरल, सी ऑप्शन कह रहा है सॉलिसिटर जनरल, और डी ऑप्शन कह रहा है मुख्य सचिव। तो आपको राइट आंसर इसका गेस करना है। इसका राइट आंसर है option number B, advocate general. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? ए ऑप्शन कह रहा है चौदह वर्ष, बी कह रहा है सोलह वर्ष, सी कह रहा है डी एट वर्ष यानी आठ वर्ष, और डी कह रहा है बारह वर्ष। तो इसका राइट आंसर आपको गेस करना है, और इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चौदह वर्ष। नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार जो अनुच्छेद इक्यावन क्या है उसमें हर माता पिता का यह कर्तव्य होगा कि वो अपने छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दिलाने का काम करें। चलिए अगला देखते हैं। अब भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का वर्णन किस अनुच्छेद में है? ए कह रहा अनुच्छेद इक्यावन, बी कह रहा अनुच्छेद इक्यावन क, सी कह रहा अनुच्छेद बावन और डी कह रहा अनुच्छेद तिरपन। तो इसका राइट आंसर आपको गेस करना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद इक्यावन क। चलिए अगला देखते हैं। संविधान में मूल कर्तव्यों की प्रेरणा किस देश से ली गई है?
तो आपको आंसर गेस करना है। ए ऑप्शन कह रहा है जर्मनी, बी कह रहा है आयरलैंड, सी कह रहा है पूर्व सोवियत संघ और डी कह रहा है दक्षिण अफ्रीका। तो इसका right answer option number C, पूर्व सोवियत संघ। चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में विवाद का मामला किसे सौंपा जाता है? यानी राष्ट्रपति चुनाव में विवाद का मामला किसे सौंपा जाता है? ए कह रहा पार्लियामेंट, बी कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय, सी कह रहा है मुख्य चुनाव आयुक्त और डी ऑप्शन कह रहा है बी और सी। चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सर्वोच्च न्यायालय। चलिए अगला देखते हैं। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? चलिए आपको आंसर गेस करना है। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, बी है प्रधानमंत्री, सी विपक्ष का नेता, डी भारत सरकार का मुख्य सचिव। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। चलिए अगला देखते हैं। भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है संसद, बी कह रहा है प्रधानमंत्री, सी कह रहा है राष्ट्रपति और डी ऑप्शन कह रहा है मंत्रिमंडल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए संसद। चलिए उनहत्तरवां क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय से, ये सेवाओं लिखा है यहाँ, सेना होना चाहिए, सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। तो आप ऐसे समझिए भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है, यहाँ मिस प्रिंटिंग है। तो ए ऑप्शन कह रहा है राष्ट्रपति, बी कह रहा है उपराष्ट्रपति, सी कह रहा है रक्षा मंत्री और डी ऑप्शन कह रहा है फील्ड मार्शल। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इसका right answer option number A राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है तीनों सेनाओं का अध्यक्ष होता है, सर्वोच्च सेनापति यानी थल, जल और वायु। चलिए अगला देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति के पद के खाली होने की स्थिति में जो व्यक्ति राष्ट्रपति के पद का निर्वाह करता है वह है लोकसभा का अध्यक्ष, बी कह रहा है भारत का मुख्य न्यायाधीश, सी कह रहा है राज्यसभा के सभापति, डी कह रहा है महान्यायवादी। तो आपको इसका राइट आंसर चूज करना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत का मुख्य न्यायाधीश। चलिए अगला देखते हैं।
निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है राजेंद्र प्रसाद, बी ऑप्शन कह रहा है ज्ञानी जैल सिंह, सी ऑप्शन कह रहा है नीलम संजीवा रेड्डी और डी ऑप्शन कह रहा है एपीजे अब्दुल कलाम। इसका राइट आंसर है option number C Neelam Sanjiva Reddy. चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है राज्यसभा, बी कह रहा है लोकसभा, सी कह रहा है संसद के किसी भी सदन द्वारा और डी ऑप्शन कह रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है बहत्तर का सी, संसद के किसी भी सदन द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप लगाया जा सकता है। चलिए अगला देखते हैं। कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है एक बार, बी कह रहा है दो बार, सी कह रहा है तीन बार और डी कह रहा है कोई सीमा नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोई सीमा नहीं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत में राष्ट्रपति जितने बार लोग चाहेंगे, यानी लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, और राष्ट्रपति उतने सालों तक बना रह सकता है। इसका कोई समय सीमा नहीं है कि एक बार रहेगा दो बार। लेकिन अमेरिका में एक व्यक्ति केवल दो बार ही राष्ट्रपति बन सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? ए ऑप्शन कह रहा है उपराष्ट्रपति, बी कह रहा है उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सी कह रहा है प्रधानमंत्री और डी ऑप्शन कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। चलिए अगला देखते हैं। उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं। ए ऑप्शन कह रहा है सिर्फ सिर्फ राज्यसभा के सदस्य, बी ऑप्शन कह रहा है सिर्फ लोकसभा के सदस्य, सी ऑप्शन कह रहा है राज्यसभा एवं लोकसभा के निर्वाचित सदस्य। चलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राज्यसभा एवं लोकसभा के सदस्य। चलिए अगला देखते हैं। राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है? यानी राज्यसभा का सभापति एक तरह से कौन होता है? चलिए ऑप्शन नंबर ए कह रहा है राष्ट्रपति, बी कह रहा है उपराष्ट्रपति, सी कह रहा है प्रधानमंत्री और डी कह रहा है राज्यसभा का उपसभापति।
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से किसकी नियुक्ति भारत में राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती? ए ऑप्शन कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष, बी कह रहा है भारत के मुख्य न्यायाधीश, सी ऑप्शन कह रहा है वायुसेना प्रमुख और डी ऑप्शन कह रहा है थल सेना अध्यक्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लोकसभा अध्यक्ष। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से कौन संसद का अस्थायी एवं उच्च सदन है? ए ऑप्शन कह रहा है लोकसभा, बी कह रहा है राज्यसभा, सी कह रहा है ए एवं बी दोनों और डी ऑप्शन कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राज्यसभा। राज्यसभा यह अस्थायी एवं उच्च सदन है, यह कभी भंग नहीं होता। चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? उन्यासीवां क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? ए ऑप्शन कह रहा है दस, बी कह रहा है ग्यारह, सी कह रहा है बारह और डी ऑप्शन कह रहा है चौदह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बारह। और आपको बता दें कि राज्यसभा का जो अधिकतम संख्या है वो है 250, जिसमें से बारह राष्ट्रपति मनोनीत करता है, लेकिन वर्तमान में 245 है। चलिए अगला देखते हैं। लोकसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है? तो आपको गेस करके बताना है। पिछले भागों में आप ये चीज पढ़ भी चुके हैं कि लोकसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है। ए कह रहा बिहार, बी कह रहा तमिलनाडु, सी कह रहा मध्य प्रदेश और डी कह रहा उत्तर प्रदेश। तो आपको आंसर किस करना है? इसका राइट आंसर है option number D Uttar Pradesh, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या होने के नाते और यहाँ सर्वाधिक लोकसभा सीट यानी 80 है, इसलिए भारत में लोकसभा का प्रतिनिधित्व करने वाला सर्वाधिक अगर पूछे तो आपको उत्तर प्रदेश याद रखना है और द्वितीय स्थान पे महाराष्ट्र को याद रखना है। चलिए अगला देख, देखना देखते हैं।
चलिए अगला देखते हैं। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का अर्थ है कि वह राज्य किस किससे शासित है? सीधे राष्ट्रपति से, ए ऑप्शन कह रहा है। बी कह रहा है एक केयर टेकर सरकार द्वारा, सी ऑप्शन कह रहा है राष्ट्रपति द्वारा नामित एक मुख्यमंत्री द्वारा, और डी ऑप्शन कह रहा है राज्य के राज्यपाल द्वारा। तो इसका राइट आंसर है मित्रों ऑप्शन नंबर डी, राज्य के राज्यपाल द्वारा। तो आपके जानकारी के लिए बताते चलें कि जिस प्रकार देश का गवर्नर राष्ट्रपति होता है, उसी तरह राज्य का गवर्नर राज्यपाल होता है, और राज्यपाल को राज्य में राष्ट्रपति शासन एक तरह से राज्यपाल शासन को राष्ट्रपति शासन कहा जा सकता है। चलिए अगला देखते हैं। लोकसभा का चुनाव लड़ने के इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है इक्कीस वर्ष, बी कह रहा है चौबीस वर्ष, सी कह रहा है पच्चीस वर्ष और डी कह रहा है अट्ठाईस वर्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस वर्ष। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए जो व्यक्ति इच्छुक होता है तो उसके लिए जो न्यूनतम आयु रखी गई है वह पच्चीस वर्ष रखी गई है। और आपके जानकारी के लिए बता दें कि ग्राम पंचायत सदस्य, सदस्य यानी प्रधान का चुनाव लड़ने के लिए आपका न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष होना चाहिए और मतदान देने के लिए आपका न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष होना चाहिए। तो ये रहा लोकसभा अध्यक्ष के लिए। लेकिन बात आए राज्यसभा तो आपको तीस वर्ष रखना है और राष्ट्रपति पूछे तो आपको पैंतीस वर्ष याद रखना है न्यूनतम आयु। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न से सम्मानित किए गए थे? यानी आपको यहाँ आंसर गेस करना है कि वह कौन से व्यक्ति थे जो भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले ही भारत रत्न से सम्मानित किए गए थे। तो ऑप्शन नंबर ए कह रहा है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, बी कह रहा है doctor Rajendra Prasad, option number C कह रहा है वी वी गिरी और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है डॉक्टर एस राधा कृष्णन। तो आपको आंसर गेस करके बताना है। इसका राइट आंसर है option number D doctor S Radhakrishnan. ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। चलिए अगला देखते हैं। लोकसभा एवं राज्यसभा के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होना चाहिए? तो आपको आंसर देखना गेस करना है। ए ऑप्शन कह रहा है तीन महीने, बी कह रहा है छह महीने, सी ऑप्शन कह रहा है आठ महीने और डी ऑप्शन कह रहा है नौ महीने।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छह महीने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोई विधेयक धन विधेयक है, इसका निर्णय कौन लेता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है प्रधानमंत्री, बी कह रहा है लोकसभा का महासचिव, सी ऑप्शन कह रहा है राष्ट्रपति, डी ऑप्शन कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष। तो कोई विधेयक धन विधेयक है, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष लेता है, इसलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लोकसभा अध्यक्ष। चलिए अगला देखते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशनों की अध्यक्षता कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है राष्ट्रपति, बी कह रहा है प्रधानमंत्री, सी कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष, डी कह रहा है विपक्ष का नेता। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लोकसभा अध्यक्ष। वर्तमान में पूछा जाए लोकसभा अध्यक्ष तो ओम बिरला हैं। चलिए अगला देखते हैं। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? ए ऑप्शन कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष, बी कह रहा है राष्ट्रपति, सी ऑप्शन कह रहा है उपराष्ट्रपति और डी कह रहा है बहुमत दल का नेता। तो आपको आंसर गेस करना है, तो इसका रा, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है और बहुमत दल का वह नेता होता है, ना कि बहुमत दल के लोग उसे नियुक्त करते हैं। तो आपको याद रखना है, इसमें भ्रमित नहीं होना है कि जो प्रधानमंत्री बनता है वह बहुमत दल का नेता होता है और उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो इसका right answer option number B सही है। चलिए अगला देखते हैं। यदि संसद किसी विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजती है तो संविधान के अनुसार राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है इसे रिजेक्ट कर सकते हैं, बी कह रहा है उस पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर सकते हैं, सी कह रहा है संसद के दोनों सदनों का अधिवेशन आहूत कर सकते हैं, डी कह रहा है पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। वित्त विधेयक सबसे पहले संसद के किस सदन में पेश किए जाते हैं? ए ऑप्शन कह रहा है लोकसभा, बी कह रहा है राज्यसभा, सी कह रहा है किसी भी सदन में और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option number A, Lok Sabha. Lok Sabha में ही वित्त विधेयक सबसे पहले पेश किया जाता है। चलिए अगला देखते हैं, अगला और लास्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से किसे लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग लेने का अधिकार तो है परंतु मत देने का अधिकार नहीं? ए ऑप्शन कह रहा है महान्यायवादी, बी कह रहा महाधिवक्ता, सी कह रहा विपक्ष का नेता और डी ऑप्शन कह रहा राज्यसभा का सभापति। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए महान्यायवादी, यानी यह राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, इसलिए इन्हें मत देने का अधिकार नहीं रहता है। चलिए तो मित्रों ये था आज का तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आप लोगों ने देखा और समझा। और आगे भाग पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जो लोग सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है, बस अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें मित्रों। बस आपका सहयोग की ज़रूरत है इस चैनल को।
अखिल शिक्षा यूट्यूब चैनल आप सबको निःशुल्क सेवाएं दे रहा है, खास करके यूपी और बिहार में जो मित्र रह रहे हैं और पैसे के अभाव में शहर जाकर तैयारी नहीं कर पाए हैं, यथासंभव जितना हो सकेगा आप सबके लिए वीडियो उपलब्ध करवा दिया जाएगा सिलेबस अनुसार। तो देखते रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे नए भाग के साथ।